दोस्तों, आज का वीडियो देखना जरूर बनता है क्योंकि आज practical knowledge आपको मिलने वाला है। जब साइट पे जाओगे ये सब चीजें काम आएंगी। जब ऐसे हम बात करते हैं कोई भी कॉलम है, बीम है, मैक्सिमम उसमें कितना स्टील होना चाहिए और कैसे आप परसेंटेज निकाल सकते हो कि एक आपको कोई बीम दिया है उसमें प्रॉपर स्टील है कि नहीं है और कितना स्टील आना चाहिए नहीं है, वो सब चीज़ें चेक कर सकते हो। दूसरा, आपको मैं Joggle के बारे में बताने वाला हूँ। interview questions रहेंगे वो Joggle के, और प्रैक्टिकली साइड पे ऐसी चीज़ें बताऊंगा जो आपको इंटरव्यू में भी आएंगी और प्रैक्टिकली साइड पे आपको करने भी चाहिए। एज ए साइट इंजीनियर वो पता होनी चाहिए। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो में इस वीडियो को बोलूंगा, तो उसके लिए वीडियो कंप्लीट देखो। थोड़ा टाइम लूंगा, 8 से 10 मिनट आपके हमेशा लेता हूं। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। वीडियो सामने आप देख रहे हो, आज जो टॉपिक है वो IS code जो 456 है 2000, उसके हिसाब से मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले इसमें देखना समझने वाली चीज क्या है, एक कोई कॉलम है हमारा, ठीक है, आप कोई भी साइज आपके पास कॉलम है, हमने ले लिया 400 बाई 300 mm का कॉलम है। इसमें जो सरिया दिया है 6 नग 20 mm के हैं, ये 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 6 नग। तो ये जो सरिया इस कॉलम में दिया है ये सही है कि गलत, कैसे आपको चेक करना है। आपको कभी अगर किसी कॉलम में सरिया प्रोवाइड करना है कि कितना स्टील उसमें आना चाहिए तो आप प्रोवाइड कर सकते हो, क्योंकि हमें थंब रूल के हिसाब से पता है कि 2 स्टोरी का या 3 स्टोरी का घर है, अगर हम ढाई सौ, दो सौ तीस बाय तीन सौ का कॉलम दे रहे हैं तो उसमें हमें 4 16 के सरिये देने हैं या 4 20 के सरिये देने हैं, क्या वो सही है गलत है, वो चीज़ चेक होती है और ऐसे ही चेक किया जाता है हमेशा। तो उसके लिए सबसे पहला स्टेप रहता है आपको कॉलम का एरिया निकालना है। तो कॉलम का एरिया 400 mm बाई 300 mm का कॉलम था हमारा, सॉरी ये मतलब ले लो भाई 400 बाई 300 का लिया था, यहाँ 400 बाई 600 कर दिया मैंने, तो ये 600 mm ले लो और ये 400 mm ले लो, जितना भी साइज है आपको वो लेना है, मैं यहाँ का नहीं बोल रहा आपको। तो हमने इसको कर दिया 400 जी, ठीक है, यहाँ मैंने और अलग लिख दिया और यहाँ कुछ अलग लिख दिया था। तो 400 बाई 600 का कॉलम था, तो इसको mm में था 400, इसको मीटर में कन्वर्ट कर लिया तो पॉइंट आ गया point four point six zero into ये, इनको दोनों को मल्टीप्लाई किया तो हमें एरिया मिल गया किसका, कॉलम का, 0.24 मीटर स्क्वायर, ठीक है, यहां तक क्लियर। फिर हम आते हैं, फिर आपको निकालना है बार का डाया, जो आप बार, ये जो बार है बीच में जो आपने यूज किया होगा जहां होगा उसका डाया हमें निकालना है। तो उसका कैसे निकलेगा, वो निकलेगा हमारा pi D square by four. हमेशा जो निकलता है सर्कुलर का एरिया कैसे निकलता है, pi D square by four. तो पाई का आ गया 3.14, डी हमारा क्या है 20 mm, इसको मैंने मीटर में कन्वर्ट कर लिया तो हमारा आ गया 0.020 का होल स्क्वायर कर लिया और ये 4 ऐसे आ गया, ठीक है। जब इसको मैंने ऊपर मल्टीप्लाई किया, नीचे डिवाइड किया तो हमारा आ गया 0.003, ठीक है, इतना आ गया। और नंबर ऑफ बार कितने हमारे 6, 1 2 3 4 5 6, तो एक का ये निकला, 6 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो 6 का हमें ये मिल गया।
यहाँ तक क्लियर, ये मिल गया। फिर हमें निकालनी है परसेंटेज, कितनी परसेंटेज होनी चाहिए, तो उसके लिए आपको क्या करना है, जो भी आपका बार का डाया आया है उसको डिवाइड कर देना है टोटल ग्रॉस एरिया से। तो point zero one eight divide by gross area आया था पॉइंट टू फोर, ये किया इंटू हंड्रेड कर दिया तो हमें मिल गया zero point seven eight percent इसमें स्टील है। ये तो हमें मिल गया, लेकिन होना कितना चाहिए, तो होना चाहिए कॉलम में मिनिमम आपका पॉइंट एट परसेंट और मैक्सिमम छः परसेंट तक, ठीक है। तो देखो हमारा मिनिमम कितना होना चाहिए था, पॉइंट एट परसेंट, मतलब अस्सी परसेंट, तो अठहत्तर आ रहा है तो कम है, तो आपको सरिया थोड़ा ज़्यादा इसमें प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो इससे हमें आइडिया लग जाएगा मिनिमम हमें इतना होना चाहिए, मैक्सिमम इतना। मैक्सिमम छः परसेंट दिया लेकिन चार परसेंट तक कॉलम में रखते हैं, नहीं तो जहाँ पे Joggle आएगा, जहाँ पे एक्स्ट्रा सरिया हो जाएगा तो वहाँ दिक्कत हो जाती है, तो चार परसेंट तक मैक्सिमम रखते हैं। एक थंब रूल के हिसाब से अगर हम देखें तो ये आप फॉलो अप कर सकते हो थंब रूल कि लिंटल और स्लैब जो होती है उसमें जीरो पॉइंट सेवन परसेंट से एक परसेंट हम रखते हैं लिंटल या स्लैब में, मतलब इतना हमें उसमें स्टील रखना होता है। बीम में रखते हैं एक से दो परसेंट हमारा स्टील होता है, मिनिमम एक परसेंट मैक्सिमम दो परसेंट आप। और कॉलम में जैसे हमने देखा पॉइंट सेवन एट मतलब पॉइंट एट परसेंट या एक परसेंट से छः परसेंट आप पकड़ के चलिए, इतना आपको रखना है। और फाउंडेशन पॉइंट फाइव से दो परसेंट, ये थंब रूल है इस हिसाब से। बाकी आपको I S code जो हमारा है, बहुत सुंदर I S code है, इसको जरूर पढ़ना चाहिए साइड से जाने वाले, point I S four five six two thousand. ये हो गया हमारी बात किसकी, स्टील की। अभी मोस्ट इंपॉर्टेंट practical knowledge वाला जो टॉपिक रहेगा वो रहने वाला है Joggle पे। तो सबसे पहले Joggle होता क्या है, तो Joggle कई जिन बच्चों को पता है अच्छी बात है। Joggle होता है हमारा सरिये का, देखो एक बैंड दिया जाता है जब हमारा सरिया बारह मीटर का ख़त्म हो जाता है, जहाँ हमने लैप मतलब नीचे से पाँच मीटर सरिया निकाला है, हमारे ऊपर और जाना है तो हम लैप करते हैं। और लैप प्रॉपरली से जो लोड है सरिये का, मतलब ये लोड जो सरिये पे आएगा वो प्रॉपरली यहाँ से आ रहा है, यहाँ से यहाँ डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा नीचे वाले बार पे, तो इसलिए Joggle दिया जाता है। और मेन समझने वाली क्या बात है इसमें, तो जो Joggle दिया जाता है आपको, इस चीज़ को Joggle बोलते हैं, जो ये एंगल होता है ना, ये वाला, ये यहाँ से ये, और ये कितना होना चाहिए, ये होना चाहिए आपका वन रेशो सिक्स मैक्सिमम, ठीक है। तो मतलब वन रेशो सिक्स क्या, तो आप अगर यहाँ फिफ्टी एम एम दे रहे हो यहाँ पे, तो यहाँ आपका तीन सौ एम एम आपका ये एरिया बनना चाहिए, ठीक है। तो फिफ्टी एम एम देते नहीं है उतना, मतलब तीस से चालीस एम एम हमारा रहता है, तो उस हिसाब से ये हमारा मिलता है। तो ये इंटरव्यू में क्वेश्चन ये पूछा जाता है। मेन चीज़ जो आज आपको मैंने बतानी है वो है, देखो Joggle हमें डिपेंड होता है कितना देना है, फिफ्टी डी मोस्टली यही कई जगह forty five D, fifty D, sixty D ऐसे बोला होता है, तो फिफ्टी डी हम एवरेज पकड़ते हैं। फिफ्टी डी क्या, अगर ये सोलह एम एम का सरिया है तो हमारा आठ सौ एम एम बनता है, ठीक है। लैप ये जो यहाँ से यहाँ होगा आठ सौ एम एम होगा, और इसको जो टाई करना है आपको बाइंडिंग वायर, चार बाइंडिंग वायर यूज़ करनी है और डबल बाइंडिंग वायर यहाँ यूज़ होती है। मेन चीज़ है, अगर ये कॉलम का हमारा ग्रॉस सेक्शन, मतलब एक कॉलम है हमारा, जो आपको Joggle प्रोवाइड करना है ना, वो आपको इस तरीके से प्रोवाइड करना है, ये ये ऐसे कभी नहीं प्रोवाइड करना है। इससे क्या हो रहा है, यहाँ हमारा कवर 40 mm था और यहाँ आके वो 20 mm हो गया। तो जो आपको Joggle देना है वो हमेशा इन्वर्ट देना है, अंदर की तरफ आपका Joggle होना चाहिए। ये पूछा जाता है इंटरव्यू में, और ये साइड पे गलती हो जाती है कि Joggle बाहर को देते हैं, यहाँ कवर खत्म हो जाता है, या ऊपर ऊपर जाते तक जीरो कवर हो जाता है, बहुत बड़ी गलती हो जाती है। तो आपको Joggle हमेशा अंदर रखना है। और एक चीज़ समझना, ये हमारा कॉलम है, ये एल बाई थ्री एरिया है और नीचे भी एल बाई थ्री एरिया है। हमारा लैब हमेशा बीच में आता है, यहाँ हमें बीच में आता नहीं है, हमें देना है, ठीक है, बीच में हमें देना होता है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए आपको एक न्यूट्रल एक्सिस ड्रॉ करनी है कि आपका जो 50% लैप हो वो ऊपर आए, मतलब इसी एरिया में 50% ऊपर 50% नीचे, मतलब एक जगह पे नहीं आना चाहिए, स्टैगर्ड आना चाहिए ऊपर नीचे। और ये ऊपर नीचे कितना होना चाहिए, लगा लो एक लैप आप यहाँ दे रहे हो, एक आपका लैप यहाँ आ रहा है, ठीक है। तो इन दोनों के लैप के बीच का डिस्टेंस कितना होना चाहिए, 1.3 point three into L D. One point three into L D मतलब 50 डी था, 800 एम एम था हमारा, तो ये कुछ 1000 कुछ एम एम आएगा। तो इसके सेंटर के ऊपर के लैब के सेंटर से दूसरे लैब के सेंटर तक कुछ अप्रॉक्स एक मीटर जगह आपकी होनी चाहिए। तो इस तरीके से ये प्रैक्टिकली आपका सही प्रोसीजर होता है जब आप लैब करते हो। और ये चीज़ आपको बहुत मतलब इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये साइट पे जाके काम आएगी आएगी। ऐसी प्रैक्टिकल वीडियोस मैं आपके लिए लाता रहूँगा, बस आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो और बेल आइकन दबा के रखो।